हेलो स्टूडेंट्स एंड फ्रेंड्स, आज आप लोग का पुनः अपने चैनल पर स्वागत करते हैं। आज इस पर आप लोग को physics क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर फोर जिसका नाम लेंस है, इसी टॉपिक्स को आगे बढ़ाते हुए हम लोग आज पढ़ेंगे उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना। उत्तल लेंस में प्रतिबिंब किस प्रकार से बनता है। देखिए, उससे पहले यह बता रहे हैं कि प्रतिबिंब को बनाने के लिए हम लोग को क्या आवश्यकता है। तो प्रतिबिंब को बनाने के लिए सबसे पहले हमको दो किरणों को उस लेंस पर आपतित कराना होगा, और जब लेंस पर दो किरणों को आपतित कराएंगे तो वह अपने मार्ग से विचलित होंगे, मतलब अपवर्तन की घटना होगी। और अपवर्तन की घटना के दौरान जहां पर एक दूसरे को प्रतिच्छेद करेंगे वहीं बनेगा प्रतिबिंब, और उसी प्रतिबिंब के आकार, स्थिति और प्रकृति के बारे में हम लोग को पढ़ना है। तो चलते हैं अपने टॉपिक्स पर। उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना। देखिए अब कैसे प्रतिबिंब बनता है, थोड़ा सा पहले इंट्रोडक्शन दे दिया गया है। तो यह जो उत्तल लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना होता है यह छह प्रकार से होता है। इसमें छह कंडीशन होता है, छह कंडीशन को हम लोग अच्छी तरह से क्लियर करेंगे। तो condition number first, condition first क्या है? जब वस्तु, हमेशा वस्तु का ही प्रतिबिंब बनता है या वस्तु को बिंब भी बोला जाता है, बिंब। तो जब वस्तु कहाँ हो, अनंत पर रखा गया। छह कंडीशन, या आप लोग का बोलेगा कि कंडीशन नंबर कौन सा है कि वस्तु को कहाँ रखा गया है, उस वस्तु के रखने के उस वस्तु के रखने के हिसाब से बताया जाएगा कि प्रतिबिंब का आकार क्या है, स्थिति क्या है, उसकी प्रकृति क्या है। तो जब वस्तु को अनंत पर रखा जाए, मतलब जब वस्तु अनंत पर हो, तो देखिएगा जब वस्तु अनंत पर आएगा तो प्रतिबिंब के बारे में बताना है किस लेंस में, उत्तल लेंस में। तो पहले उत्तल लेंस बना लीजिए, यह उत्तल लेंस हो गया। बीच में जानते हैं आप लोग क्या होता है, द्वारक होता है। इसी द्वारक से ही अपवर्तन की घटना होती है। और यहाँ जो मिडिल पे जाता है, यह जानते हैं कि आप लोग प्रिंसिपल एक्सिस होता है, और यहाँ पर होता है सी वन, और यहाँ होता है एफ वन, और यहाँ जानते हैं कि प्रकाशिक केंद्र ओ होता है, प्रकाशिक केंद्र ओ या सी से भी प्रदर्शित करते हैं। और यहाँ जानते हैं आप लोग कि सी टू होता है, यहाँ पर होता है एफ टू। सी वन मतलब कि पहला वक्रता केंद्र, सी टू मतलब दूसरा वक्रता केंद्र, और एफ वन मतलब पहला मतलब प्रथम मुख्य फोकस, और एफ टू मतलब द्वितीय मुख्य फोकस, ठीक। और इस पॉइंट को जहाँ यह प्रतिच्छेद कर रहे इसे प्रकाशिक केंद्र कहते हैं। तो चलिए, तो बोला है कि जब वस्तु अनंत पर रखा गया था, इसका अनंत पर रखा गया तो वस्तु यहाँ भी हो सकता है, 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 इधर कहीं भी हो सकता है। तो वस्तु को मान लेते हैं कि यहाँ पर रख देते हैं, यह वस्तु हो गया जिसका नाम क्या है, ए बी। हमको यहाँ पे दो किरणों को इस पे आपतित कराना है, क्योंकि दो किरणें जब आपतित होंगे तो वह बाद में अपवर्तित होंगे, और जब अपवर्तित होंगे तो जहां प्रतिच्छेद करेंगे वहीं बनेगा इसका प्रतिबिंब। तो आपतित कराते हैं तो एक किरण हम लोग ऐसे आपतित करा देते हैं इसके प्रकाशीय केंद्र से, और जब भी प्रकाश किरणों को आपतित कराइएगा तो इससे पहले तीन कंडीशन पढ़ाया गया था आप लोग को कि कहाँ कहाँ से प्रकाश किरणों को आपतित कराते हैं तो कहाँ कहाँ से वह अपवर्तित होता है। इससे पहले वाले वीडियोज में इसको पढ़ाया गया है। यदि कोई थोड़ा बहुत प्रॉब्लम आएगा तो इससे पहले वाले वीडियोज को देखकर इसको समझिएगा तो शायद बेटर समझ में आएगा। तो देखिएगा, तो सबसे पहला किरण हम यहाँ पर आपतित कराएंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि यदि यहाँ से आपतित कराते हैं प्रकाशिक केंद्र से, वह सीधे निकल जाएगा, बिना अपवर्तित हुए सीधे निकल जाता है, आप लोग को बताया गया था। तो पहला प्रकाश किरण हम लोग यहाँ से आपतित कराते थे, जब यहाँ से आपतित कराते यह सीधे निकल गया। और दूसरा प्रकाश किरण एफ वन से आपतित करा देते हैं, प्रथम मुख्य फोकस से आपतित करा देते हैं। दूसरा जो प्रकाश किरण है प्रथम मुख्य फोकस एफ वन से आपतित करा देते हैं। ये थोड़ा सा बिल्कुल सीधा होना चाहिए। यहाँ से आपतित करा दिए, पहला प्रकाश किरण यहाँ से आपतित करा दिए प्रकाशिक केंद्र से, तो यह सीधे निकल गया। दूसरा प्रकाश किरण यहाँ से आपतित करा दिए प्रथम मुख्य फोकस से, तो यह क्या होता है, जब प्रथम मुख्य फोकस से इस पे आपतित होता है तो यह सीधे ऐसे चला जाता है, मतलब कि मुख्य अक्ष के क्या हो जाता है, वो समांतर हो जाता है, मुख्य अक्ष के समांतर चला जाता है। तो मुख्य अक्ष के समांतर चला जाता है, ऐसे चला जाएगा। इस मुख्य अक्ष के, यह जो मुख्य अक्ष बीच में खींचा गया है उसके यह क्या होता है, समांतर चला जाता है। यह पूरा कंडीशन बताया गया कि जब एफ वन से जाएगा तो कैसे अपवर्तित होगा, प्रकाशिक केंद्र से जाएगा तो कहाँ अपवर्तित होगा। तो दो प्रकाश किरणों को यहाँ पर आपतित कराएं लेंस पर, तो दोनों अपवर्तित होकर कहाँ प्रतिच्छेद कर रहे हैं, तो दोनों अपवर्तित होकर यहाँ प्रतिच्छेद कर रहे हैं। जहाँ प्रतिच्छेद करते हैं वहीं बनता है क्या, प्रतिबिंब। तो प्रतिबिंब तो यहाँ बन गया, अच्छी तरह क्लियर हो गया। लेकिन इस प्रतिबिंब का आकार पता करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, यहाँ से मुख्य अक्ष पर लंब डालते हैं। जब मुख्य अक्ष पर लंब डालेंगे तो इसका मतलब कि यह एफ टू पर द्वितीय मुख्य फोकस पर प्रतिच्छेद करेगा, और यह द्वितीय मुख्य फोकस पर प्रतिच्छेद करना ही चाहिए। आप लोग को प्रैक्टिस करना होगा फिगर को। तो अब यहाँ जो प्रतिबिंब बना है, वस्तु रखा गया था ऊपर और प्रतिबिंब नीचे बन गया है, इसका उल्टा बन गया। तो जब उल्टा बन गया तो इसको हम लोग क्या लिखेंगे, बी डैश ए डैश लिख देंगे। यह प्रतिबिंब को इंडिकेट कर रहा है और यहाँ पर वस्तु को इंडिकेट कर रहा है। तो इस वस्तु के तुलना में यह जो प्रतिबिंब बनता है क्या बनता है, बहुत ही छोटा बनता है। इस वस्तु का साइज और भी बड़ा हो सकता है, इतना बड़ा भी हो सकता है, अनंत पर रखा गया है। और जब भी कोई वस्तु अनंत पर रखा जाता है तो उसके साइज का हम लोग थोड़ा सा अनुमान नहीं लगा सकते हैं, वह बहुत बड़ा मान सकते हैं। यह बहुत बड़ा दिखाई दे रहा है, इसका मतलब बहुत बड़ा है, ठीक। तो इसी प्रतिबिंब के बारे में बताइए, इस वस्तु के बारे में नहीं बताया जाता। यहाँ जो वस्तु रखा गया है इसके बारे में नहीं बताते, इस प्रतिबिंब के बारे में बताते हैं। तो प्रतिबिंब के बारे में क्या क्या बताते हैं, तो सबसे पहले आकार बताते हैं, उसके बाद स्थिति बताते हैं, उसके बाद प्रकृति बताते हैं। आकार, स्थिति और प्रकृति को बताया जाता है। तो आकार, तो इस प्रतिबिंब का आकार बताइए, तो इस वस्तु से तुलना करके आकार बताया जाता है। तो इस वस्तु के तुलना में ये जो प्रतिबिंब बनता है बहुत ही छोटा बनता है, इसका मतलब अत्यंत छोटा, अत्यंत छोटा बनेगा। और दूसरा स्थिति, कभी भी यह याद रखिए, कभी भी आकार, इस प्रतिबिंब का आकार बताना होगा तो इस वस्तु से तुलना करके बताइएगा। तो इस वस्तु के तुलना में इस प्रतिबिंब का आकार क्या बना है, अत्यंत छोटा बना है। स्थिति कहाँ स्थित है, तो यह द्वितीय मुख्य फोकस के फोकस तल में है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि यह जो अब होता है द्वितीय मुख्य फोकस पे जाने वाला तल को हम लोग कहते हैं फोकस तल। देखिए यह कौन सा फोकस तल है, द्वितीय फोकस तल में यह बना है, यहाँ बना है आपका प्रतिबिंब, तो बोले कि द्वितीय मुख्य फोकस के तल में, मतलब कि एफ टू के तल में, या हिंदी में ही लिख दें द्वितीय मुख्य फोकस के तल में, द्वितीय मुख्य फोकस के तल में बना है। प्रतिबिंब कहाँ है, प्रतिबिंब की स्थिति तो द्वितीय मुख्य फोकस के तल में बना है। अब प्रकृति, तो कभी भी यदि प्रकृति पूछे प्रतिबिंब का, तो यह याद रखिए कि यदि लेंस के दाहिनी ओर बन रहा है तो हमेशा वास्तविक और उल्टा बनेगा, और यदि बाईं ओर बन रहा है तो आभासी और सीधा बनेगा। तो देखिए यह प्रतिबिंब कहाँ बना है, तो आपका दाईं ओर बना है। अब पुनः प्रश्न इस पे उठेगा कि दाईं ओर बनने वाला प्रतिबिंब वास्तविक उल्टा क्यों होता है, मतलब इस साइड में प्रतिबिंब बनेगा तो वास्तविक बनेगा और क्या बनेगा, उल्टा बनेगा, और यदि इस साइड में बनेगा तो वह क्या होगा, आभासी बनेगा और सीधा बनेगा। तो देखिए प्रतिबिंब किस साइड बना, उस साइड बना है, मतलब दाहिनी ओर बना है, तो इसका मतलब प्रतिबिंब क्या होगा, वास्तविक और उल्टा बनेगा। और उल्टा देख ही रहे हैं कि उल्टा बना है, वस्तु रखा गया ऊपर और प्रतिबिंब बना है नीचे, तो वास्तविक बनता है और उल्टा बनता है। ये तो क्लियर हो गया कि उल्टा बनता है, लेकिन यह वास्तविक क्यों है, क्योंकि यदि हम प्रकाश किरण यहाँ से भेज रहे हैं तो वास्तव में यह प्रकाश इस साइड में आएगा और इसका परछाई या इमेज यहाँ पर बनाएगा ना, क्योंकि प्रकाश के आने के ठीक विपरीत दिशा में क्या बनता है, प्रतिबिंब बनता है, आप लोग जानते ही हैं। तो प्रतिबिंब वास्तव में इस साइड में बनेगा, तो वास्तव में बनेगा इसलिए वास्तविक, और देखने में लग रहा है कि वस्तु ऊपर है और प्रतिबिंब नीचे बना है, इसलिए वास्तविक और उल्टा। तो पहला कंडीशन अच्छी तरह से क्लियर हो गया। अब याद रखिए कि प्रकृति जब भी क्लियर करना होगा तो यदि लेंस के दाहिनी ओर बना रहेगा तो वास्तविक उल्टा, और बाईं ओर बना रहेगा तो आभासी सीधा। अब कंडीशन नंबर दूसरे पर चलते हैं। अब कंडीशन नंबर दूसरा क्या होगा, यहाँ जो सी वन होता है, यहाँ पर सी वन के हम लिख सकते हैं टू एफ वन भी लिख सकते हैं। इस प्रथम मुख्य फोकस के दोगुने दूरी पर जो होता है वह क्या होता है, प्रथम मुख्य फोकस का, प्रथम मुख्य फोकस का दोगुना होता है। और यहाँ जो सी टू वहाँ पर भी हम लिख सकते चाहेंगे तो यहाँ जो एफ टू है उसका दोगुना लिख सकते हैं, टू एफ टू भी लिख सकते हैं। आप लोग के बुक में यही मिलेगा, ये एफ वन मिलेगा, यहाँ टू एफ वन मिलेगा, यहाँ एफ टू मिलेगा, यहाँ टू एफ टू मिलेगा। लेकिन यह याद रखिए कि यहाँ टू एफ टू को सी टू भी कर सकते हैं और टू एफ वन को सी वन भी कह सकते हैं। चलिए कंडीशन नंबर दूसरा, अब अनंत पर जब भी वस्तु रखा जाएगा तो हमेशा याद रखिए कि प्रतिबिंब ऐसे बनाइएगा, आकार, स्थिति और प्रकृति को लिख दीजिएगा, ठीक। अब जब वस्तु, अगला कंडीशन क्या है, जब वस्तु टू एफ वन, यहाँ टू एफ वन है और अनंत कहीं इधर होगा आपका इधर, तो टू एफ वन और अनंत के बीच में होगा। जब वस्तु टू एफ वन और, और अनंत, यह अनंत का सिंबल है, के बीच हो। दूसरा कंडीशन क्या है, जब वस्तु, जब वस्तु टू एफ वन और अनंत के बीच हो, तो इस कंडीशन में प्रतिबिंब के बारे में बताना, प्रतिबिंब का आकार, स्थिति और प्रकृति। तो कैसे बनाएंगे, तो फिगर बनाते हैं हम लोग। यह हो गया आपका क्या, uttal lens हो गया। और बीच में जानते हैं कि आप लोग का द्वारक होता है, और यहाँ जो बीच में लाइन जाता है इसे जानते हैं कि आप लोग क्या होता है, मुख्य अक्ष होता है। और यहाँ पर आपका होता है प्रकाशिक केंद्र, जिसे सी से भी प्रदर्शित करते हैं या ओ से भी प्रदर्शित करते हैं। और यहाँ पर होता है आपका एफ वन, और यहाँ पर क्या होता है आपका टू एफ वन, और उसी तरह यहाँ पर होता है एफ टू, और यहाँ पर क्या होता है टू एफ टू होता है। और वस्तु को रखना कहाँ है, वस्तु को रखना है टू एफ वन और अनंत के बीच में, तो अनंत कहीं इसी साइड में होगा यहाँ पर, और टू एफ वन यहाँ है, तो इसके और यह अनंत मान लेते हैं और यह टू एफ वन मान लेते हैं, इसके बीच में रख दीजिए कहीं वस्तु को, तो यहाँ वस्तु रख देते हैं। तो इस वस्तु का नाम रख देते हैं, वस्तु का नाम हमेशा ये भी ही रखेंगे, आप लोग कुछ भी रख सकते हैं चाहेंगे तो। तो अब क्या करेंगे कि प्रकाश किरण को आपतित कराएंगे, और दो प्रकाश किरण आपतित कराएंगे, क्योंकि दो प्रकाश किरण आपतित कराएंगे तो अपवर्तित होकर जहां प्रतिच्छेद करेगा वहीं बनेगा प्रतिबिंब। तो एक किरण तो मान लीजिए ऐसे भेज दिया समांतर, इस मुख्य अक्ष के समांतर भेज दिया। तो जब जानते हैं कि आप लोग की uttal lens में मुख्य अक्ष के समांतर यह आपतित कराते हैं प्रकाश किरण, तो कहाँ से वह अपवर्तित होकर जाता है, तो द्वितीय मुख्य फोकस से अपवर्तित होकर चला जाता है, यह पहले ही आप लोग को बताया गया था। और एक प्रकाश किरण हम प्रकाशिक केंद्र से भेज देते हैं, क्योंकि प्रकाशिक केंद्र के बारे में भी हम लोग जानते हैं। तो एक प्रकाश किरण हम लोग प्रकाशिक केंद्र से भेज देते हैं, और प्रकाशिक केंद्र से जब भी जाता है तो वह सीधे निकल जाता है, ठीक। प्रकाशिक केंद्र से जब भी जाएगा तो वह सीधे निकल जाएगा, और यह जब भी प्रतिच्छेद करेगा तो टू एफ टू से पहले प्रतिच्छेद करेगा। तो मान लेते हैं टू एफ टू आपका इस साइड में यहाँ पर है टू एफ टू, तो टू एफ टू से पहले यहाँ प्रतिच्छेद कर दिया, और जहाँ प्रतिच्छेद करता है वहीं से इसमें क्या करते हैं, लंब डाल देते हैं, वहीं से वहाँ पर लंब डाला जाता है। थोड़ा सा इसको तिरछा हो गया, इसको सीधा कर लेते हैं, हल्का सा तिरछा लग रहा है, ये तो मान लीजिए सीधे निकल गया, और यहाँ पे जो हल्का सा तिरछा हो गया इसको सीधे कर लिया जाए। देखिएगा फिगर बनाते समय बहुत ही सावधानी रखना होगा आप लोगों को, नहीं तो बहुत बड़ी गलती हो सकती है। चलिए यह भी निकल गया। अब यहाँ जो आपका बना है तो इससे यहाँ पे लंब डालेंगे, तो यह आपका बन गया प्रतिबिंब। अब प्रतिबिंब देखा जाए पुनः, और यहाँ पर आप जानते हैं क्या था, यहाँ पर आपका था द्वितीय मुख्य फोकस, और यहाँ द्वितीय मुख्य फोकस का दो गुना था, तो उल्टा प्रतिबिंब बना, तो नाम क्या लिखा जाएगा, बी डैश ए डैश। इसी प्रतिबिंब के बारे में हम लोग को लिखना है। तो सबसे पहले क्या लिखते हैं हम लोग, आकार। तो इस प्रतिबिंब का आकार बताइए। तो इस वस्तु के तुलना में यह क्या लग रहा है, छोटा लग रहा है। इस वस्तु के तुलना में ये आपका थोड़ा सा बड़ा लगेगा, वस्तु थोड़ा सा बड़ा रहेगा और प्रतिबिंब जो बनेगा क्या बनेगा आपका, छोटा बनेगा।
इस वस्तु के तुलना में यह जो बनता है प्रतिबिंब आपका छोटा बनता है। देखने में भी लग रहा होगा कि आपका यह छोटा है, ये छोटा नहीं हो पा रहा, थोड़ा सा हल्का सीधा झुका दीजिएगा, आपका ये छोटा हो जाएगा। तो आकार क्या बनेगा इस प्रतिबिंब का? तो इस प्रतिबिंब का आकार जो बनेगा वस्तु से छोटा बनेगा, वस्तु से छोटा, थोड़ा सा छोटा होता है। अब उसके बाद क्या लिखते हैं हम लोग, स्थिति कहाँ बना है, प्रतिबिंब कहाँ बना है, तो यह बना है एफ टू और टू एफ टू के बीच, एफ टू और टू एफ टू के बीच। और यदि हिंदी में लिखना चाहते हैं तो हिंदी में लिखेंगे द्वितीय मुख्य फोकस और द्वितीय मुख्य फोकस के दो गुने के बीच। स्थिति, स्थिति हो गया। अब प्रकृति जानते हैं कि उस साइड में बना है, लेंस के दाहिनी ओर बना है, इसका मतलब कि क्या होगा प्रकृति, तो वास्तविक और उल्टा होगा, वास्तविक और उल्टा होगा। उल्टा को ब्रैकेट में लिखिएगा। तो फिर देख लेते हैं कि यह फिगर आप लोग का मोबाइल में आ रहा है कि नहीं, तो बिल्कुल अच्छी तरह से आ रहा है। तो अगला टॉपिक चलते हैं। तो फर्स्ट हो गया, सेकेंड हो गया, अब थर्ड। थर्ड कंडीशन क्या है, जब वस्तु, देखिए यहाँ अनंत पर रखे थे, अब वस्तु को अनंत और टू एफ वन के बीच में रखे, अब टू एफ वन पर रखेंगे। जब वस्तु, जब वस्तु टू एफ वन पर, और हिंदी में बोलना चाहेगा तो क्या बोलेगा, प्रथम मुख्य फोकस के दोगुने पर हो। जब वस्तु प्रथम मुख्य फोकस के दोगुने पर हो, या जब वस्तु टू एफ वन पर हो, जब वस्तु टू एफ वन पर हो तो, तो देखिए अब इस कंडीशन प्रतिबिंब कैसे बनेगा, तो एक लेंस ले लेते हैं uttal lens. और क्यों uttal lens बना रहे हैं, क्योंकि हम लोग uttal lens के बारे में पढ़ रहे हैं। और यहाँ बीच में क्या होता है आपका द्वारक होता है, और यहाँ क्या होता है प्रिंसिपल एक्सिस होता है, जानते हैं आप लोग, प्रिंसिपल एक्सिस हो गया। और यहाँ पे जानते हैं कि एफ वन होता है, और यहाँ पे जानते हैं कि आप लोग का टू एफ वन होता है, और यहाँ प्रकाशिक केंद्र ओ होता है, यहाँ पर होता है एफ टू, और यहाँ पर होता है टू एफ टू। थोड़ा सा यह नाम फिगर बनाने के बाद भी लिख सकते हैं। तो चलिए वस्तु को कहाँ रखना है, बोला गया कि वस्तु को टू एफ वन पर रखना है, तो वस्तु को टू एफ वन पर रख दीजिएगा, वस्तु को टू एफ वन पर रखेंगे। तो वस्तु को टू एफ वन पर रख दीजिए, इसका नाम क्या है ए बी। और यहाँ से एक प्रकाश किरण हम यहाँ पर आपतित कराते हैं, और यह मुख्य अक्ष के समांतर होना चाहिए, लग नहीं रहा है, थोड़ा सा इसको अच्छी तरह क्लियर करते हैं। मुख्य अक्ष के समांतर होना चाहिए, तो मुख्य अक्ष के समांतर आपतित करा दिए, ठीक। अब मुख्य अक्ष के समांतर आपतित हो रहा है, तो जब मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होगा तो कहाँ से परावर्तित मतलब अपवर्तित होगा, तो द्वितीय मुख्य फोकस से अपवर्तित होगा, ये आपका द्वितीय मुख्य फोकस है, यहीं से अपवर्तित होगा। चलिए ठीक। अब उसके बाद एक प्रकाश किरण और यहाँ से भेजते हैं प्रकाशिक केंद्र से, तो प्रकाशिक केंद्र से जाएगा तो वह सीधे निकल जाएगा, प्रकाशिक केंद्र से भेजा जाएगा तो वह सीधे निकल जाएगा।
प्रकाशिक केंद्र से भेजा जाएगा तो वह क्या होगा, सीधे निकल जाएगा। तो सीधे निकल गया। अब देखिए यह कहाँ प्रतिच्छेद किया है, तो यहाँ प्रतिच्छेद किया है, जहाँ प्रतिच्छेद करता है वहीं पर बनता है प्रतिबिंब, वहीं पर बन गया इसका क्या, प्रतिबिंब बन गया। तो प्रतिबिंब थोड़ा सा बड़ा बन रहा है, लेकिन ऐसा होता नहीं है, इसके बराबर बनना चाहिए प्रतिबिंब। थोड़ा सा इसको और झुका लेते हैं, हम्म, थोड़ा सा इसको झुका लेंगे तो सही रहेगा। अब देखिए लगभग आपका बराबर लग रहा होगा, इसके या बराबर होता है, या थोड़ा सा और कम लग रहा है, थोड़ा सा और झुकाइए इसको नीचे की ओर। तो अब देखिए लगभग यह आपका बराबर लग रहा होगा। यही बन गया क्या इसका, इस वस्तु का प्रतिबिंब। तो इस वस्तु का प्रतिबिंब पुनः उल्टा बनाए तो इसे लिखेंगे बी डैश ए डैश, और यहाँ जो होता है आप लोग जानते हैं कि एफ टू होता है, और यहाँ जो रहेगा आपका टू एफ टू रहेगा। जब वस्तु को टू एफ वन पर रखा जाता है तो प्रतिबिंब टू एफ टू पर बनता है, इस वस्तु के बराबर ही बनता है। तो फिगर अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा, एक दो बार प्रैक्टिस कर लीजिएगा हो जाएगा। तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, आकार लिखते हैं। सबसे पहला आकार, तो इस प्रतिबिंब के बारे में ही लिखते हैं। तो इस प्रतिबिंब का आकार क्या है, वस्तु के बराबर, वस्तु के बराबर लिखेंगे प्रतिबिंब। जो प्रतिबिंब बना है उसका आकार क्या है, वस्तु के बराबर बना है। उसके बाद स्थिति कहाँ बना है, तो द्वितीय मुख्य फोकस के दो गुने पर हिंदी में लिख दीजिए, या तो लिख दीजिए टू एफ टू पर बना है। और उसके बाद प्रकृति, तो प्रकृति क्या है, तो प्रकृति देख लीजिए क्या है आपका। तो प्रकृति इसका जो बना है तो आपका लेंस के दाहिनी ओर बना है, तो लेंस के दाहिनी ओर बने होने के कारण इसे क्या कहेंगे, प्रकृति। तो वास्तविक और उल्टा, जानते हैं कि लेंस के दाहिनी ओर बनता है, इस साइड में बनता है, तो प्रतिबिंब क्या होता है, वास्तविक और उल्टा बनता है। तो आपका यह कंडीशन तीसरा हो गया। अब कंडीशन फोर्थ पर चलते हैं, कंडीशन नंबर चौथा। अब वस्तु को हम लोग टू एफ वन पर भी रख दिए, मतलब अनंत पर रखे थे, टू एफ वन और अनंत के बीच में रखे हैं, और टू एफ टू एफ वन पर भी रख दिया, अब टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखेंगे। तो अगला कंडीशन कि जब वस्तु, जब वस्तु टू एफ वन व एफ वन के बीच हो, जब वस्तु टू एफ वन और एफ वन के बीच हो तो, तो जब वस्तु टू एफ वन और एफ वन के बीच होगा तब देखिए तो कौन सा लेंस है हम लोग का, उत्तल लेंस। तो उत्तल लेंस बना लेते हैं। यह हो गया आपका उत्तल लेंस, और उत्तल लेंस में यह मिडिल पॉइंट से जो लाइन जाता है, जानते हैं कि आप लोग क्या होता है, द्वारक होता है। और यहाँ फिर थोड़ा सा यह स्याही का प्रॉब्लम है, थोड़ा सा स्याही बदल लेते हैं, बस एक मिनट थोड़ा सा रुक जाइए, एक मिनट में आप लोग का स्याही अच्छी तरह से क्लियर हो जाएगा।
तो जब वस्तु टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखा गया है, इस बार वस्तु कहाँ रखा गया है, टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखा गया है। तो देखिए कि ये अब प्रतिबिंब का आकार और स्थिति और प्रकृति क्या होता है। तो यह लाइन हो गया आपका, अब हो गया लगभग। तो जब यहाँ पर वस्तु को रख दिया गया, कहाँ पर रखा गया है, तो वस्तु को रखा गया है टू एफ वन और एफ वन के बीच। तो यहाँ पर आपको जानते हैं कि एफ वन होता है और यहाँ पर जानते हैं कि टू एफ वन होता है और यहाँ प्रकाशिक केंद्र ओ होता है, यहाँ पर जानते हैं कि एफ टू होता है। थोड़ा सा इस इस नाम को ऊपर लिखते हैं, एफ टू होता है और यहाँ पर जानते हैं आप लोग कि टू एफ टू होता है। तो टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखेंगे, तो वस्तु को जब टू एफ वन और एफ वन के बीच में रखेंगे तो देखिए यहाँ रख दिए और इसका नाम क्या है, ए बी रखेंगे और एक प्रकाश की किरण ऐसे आपतित करा देंगे तो जब यह जाएगा तो कहाँ पे जाएगा, द्वितीय मुख्य फोकस से होता हुआ जाएगा। और एक क्या करते हैं हम लोग, प्रकाशिक केंद्र से भेजते हैं, एक प्रकाशिक केंद्र से भेजा जाता है, एक प्रकाशिक केंद्र से भेजेंगे। अब देखिए कहाँ प्रतिच्छेद करता है यह दोनों एक दूसरे को, इसको भेज रहे हैं यहाँ पर आपका आया और यह जो आ रहा था आपका ऐसे आया, तो दोनों एक दूसरे को यहाँ प्रतिच्छेद किए, तो जहाँ प्रतिच्छेद करते हैं वहीं बनता है इसका प्रतिबिंब। तो प्रतिबिंब इस बार यहाँ बन गया, तो अब मुख्य अक्ष से लंब डालेंगे तो मुख्य अक्ष, मुख्य अक्ष या प्रिंसिपल एक्सिस है, यहाँ पे लंब डाल देंगे, तो यही बन गया आपका क्या, प्रतिबिंब। अब प्रतिबिंब बन गया तो पुनः प्रतिबिंब उल्टा बनाया, तो इसे क्या लिखेंगे, बी डैश ए डैश लिख रहे हैं। और इसी प्रतिबिंब के बारे में आप लिखना है हम लोग को। तो सबसे पहले हम लोग क्या लिखते हैं, आकार। तो इस प्रतिबिंब का आकार क्या है, तो इस वस्तु से बड़ा बना है, वस्तु से बड़ा, वस्तु से बड़ा बन गया। और उसके बाद स्थिति लिखते हैं, स्थिति मतलब कहाँ बना है, तो स्थिति कहाँ बना है, तो टू एफ टू से दूर बना, मतलब द्वितीय मुख्य फोकस या द्वितीय मुख्य फोकस के दोगुने से दूर, मतलब कि टू एफ टू से दूर बना है, ठीक। और उसके बाद क्या लिखते हैं हम लोग, प्रकृति लिखते हैं। तो देखिए प्रकृति कैसी है इसकी, तो इसकी जो प्रकृति है तो पुनः लेंस के किस साइड में बना है, तो पुनः लेंस के दाहिनी ओर होने के कारण इसकी प्रकृति क्या होगी, वास्तविक और उल्टा होगा। प्रकृति क्या होगा, वास्तविक और उल्टा बनेगा, ठीक। यदि यही प्रतिबिंब इस साइड में बना होता, लेंस के बाईं ओर बना होता, तो आपका प्रतिबिंब आभासी और सीधा होता। तो यह कंडीशन भी अच्छी तरह क्लियर हो गया होगा। तो अब ऐसा करते हैं कि इस साइड का फिगर को हम मिटाते हैं और उसके बाद दो कंडीशन और आ गया, उन दोनों कंडीशन को अच्छी तरह से क्लियर कर देते हैं।
और हो सके तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले लिया करिए कि आगे जाकर आप लोग को फेर बनाने में कोई प्रॉब्लम ना हो। तो अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। हो सकता है ये यहाँ पर आप लोग को दिखाई दे रहा था, यहाँ भी क्लियर हो जाता है। थोड़ा सा देखते हैं कि दिखाई दे रहा है कि नहीं। अच्छी तरह से क्लियर तो नहीं हो पा रहा है, यदि क्लियर हो जाता तो हो जाता आप लोग का। थोड़ा से काम बनाते हैं आप लोग का, शायद अब हो जाएगा। प्रयास करें कि अब हो जाना चाहिए। हाँ हो जाना चाहिए, देखिए अब हो जाएगा। कंडीशन नंबर आपका फोर्थ, कंडीशन नंबर आपका फोर्थ कहाँ तक दिखाई दे रहा है? शायद यहाँ तक दिखाई दे रहा है आप लोग का, हम्म, वहाँ तक हो जाएगा। तो कंडीशन नंबर फोर्थ तो हो गया। अब कंडीशन नंबर फाइव, अब देखिए कंडीशन नंबर फाइव में क्या होगा। तो वस्तु को कहाँ रखे थे? अनंत पर रख दिए, टू एफ वन और अनंत के बीच में रख दिए, और टू एफ वन पर रख दिए इस पर। अब टू एफ वन और एफ वन के बीच में भी रख दिया। अब वस्तु को एफ वन पर रखेंगे, मतलब कि प्रथम और मुख्य फोकस पर रखेंगे। लिखेंगे जब वस्तु, जब वस्तु एफ वन पर हो, हिंदी में लिखना चाहते हैं तो लिखेंगे प्रथम मुख्य फोकस पर हो, तो जब वस्तु एफ वन पर हो तो। तो इस कंडीशन में देखिए तो हम लोग बनाएंगे पुनः क्या, uttal lens बनाएंगे। और यह जानते हैं कि आप लोग के बीच में क्या होता है, द्वारक होता है, और यह बीच में क्या होता है, प्रिंसिपल एक्सिस मतलब मुख्य अक्ष होता है। और इसे भी जानते हैं कि यह एफ वन होता है, और यह क्या होता है आपका टू एफ वन होता है, और यहाँ पर जो होता है आपका एफ टू होता है, और यहाँ पर जानते हैं कि आप लोग टू एफ टू होता है। तो वस्तु को रखना क्या है, वस्तु को रखना है एफ वन पर, मतलब कि यहाँ पर वस्तु को रखना है इस बार, इस बार वस्तु को यहाँ पर रखना है। तो वस्तु का नाम हो जाएगा ए बी। तो एक प्रकाश किरण ऐसे आपतित करा दिए मुख्य अक्ष के समांतर, तब हम जानते हैं कि मुख्य अक्ष के समांतर आपतित होता है तो कहाँ से अपवर्तित होता है, तो द्वितीय मुख्य फोकस से अपवर्तित होता है। और एक प्रकाशिक केंद्र से अपवर-, भेजते हैं, तो एक प्रकाशिक केंद्र से अप भेजेंगे। तो यह देखिए कि दोनों प्रकाश किरणें जो अपवर्तित हुए हैं, मतलब यहाँ पर तो एक यह आपतित करा दिए जो कि प्रकाशिक केंद्र पे है, तो जानते हैं हम लोग कि प्रकाशिक केंद्र पे जाता है तो वो सीधे निकल जाता है। और एक जो है आपका इस मुख्य अक्ष के समांतर आपतित कराए तो वह द्वितीय मुख्य फोकस से गया, तो दोनों एक दूसरे के क्या है, समांतर हैं। ये इसको देखा जाए तो यह एक दूसरे को कहीं प्रतिच्छेद नहीं करेंगे क्योंकि समांतर है। लेकिन बहुत अधिक दूरी पर देखा जाए तो हो सकता है आगे जाने के बाद बहुत अधिक दूरी पर लगे कि वह काट दिया, हो सकता है यहाँ काटा हो तो इसका आपका प्रतिबिंब इतना बड़ा बनेगा, हो सकता है और आगे जाके काटा हो लगे कि और बड़ा बना, बना प्रतिबिंब, और आगे जाके काटेगा तो जितना आगे जाके काटेगा उतना ही नीचे जाएगा, और जितना नीचे जाएगा वो प्रतिबिंब उतना ही बड़ा दिखाई देगा। तो इसका मतलब प्रतिबिंब के बारे में कोई क्लियर नहीं कि प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, क्योंकि दोनों समांतर हैं और दोनों समांतर रेखा कहाँ हमको ऐसा लगे कि कहाँ प्रतिच्छेद कर रहे हैं, ऐसा कहाँ प्रतीत होगा, ये अच्छी तरह से क्लियर नहीं है। तो इसका मतलब कि यहाँ प्रतिबिंब अनंत वह बन रहा है।
और अब इसी के बारे में हम लोग को लिखना है। तो सबसे पहले क्या लिखते हैं, आकार। तो प्रतिबिंब कहाँ, मतलब आकार क्या प्रतिबिंब का, तो यदि यहाँ कटेगा तो आपका इतना बड़ा बनेगा, यदि और आगे जाके कटेगा, जितना आगे जाके कटेगा उतना नीचे कटेगा, और जितना नीचे रहेगा मुख्य अक्ष से उस पर लंब डालेंगे तो उतना ही बड़ा प्रतिबिंब बनेगा। तो इसका मतलब जो प्रतिबिंब बनेगा वस्तु से बहुत बड़ा बनेगा, कोई क्लियर नहीं है। तो वस्तु से बहुत बड़ा, या इसी को हम कहते हैं विवर्धित बड़ा, वस्तु से बहुत बड़ा आकार हो गया। उसके बाद क्या लिखते हैं हम लोग, स्थिति लिखते हैं। तो देखिए स्थिति क्या है, तो कहाँ बना है तो क्लियर नहीं है कि कहाँ काट रहा है, जहाँ प्रतिच्छेद करता है वहीं बनता है। इसका मतलब प्रतिच्छेद कहाँ कर रहा है इसका क्लियर नहीं है। तो इसका मतलब स्थिति कहाँ है, अनंत पर। इस प्रतिबिंब का स्थिति अनंत पर है। और उसके बाद क्या लिखते हैं, प्रकृति। तो पहले ही बता दिया गया कि यह जहाँ प्रतिच्छेद करता है वहीं प्रतिबिंब बनता है। तो आप प्रतिबिंब आपका इसी साइड में बनने का पूरा चांस है, तो इसीलिए प्रकृति क्या होगा, वास्तविक और उल्टा होगा। प्रतिबिंब जो बनेगा आपका वास्तविक और उल्टा बनेगा। ठीक, ये आपका पांचवा कंडीशन भी हो गया। अब कंडीशन नंबर सिक्स पर चलते हैं। तो अब कंडीशन नंबर सिक्स में देखिए क्या हो गया, अब वस्तु को तो एफ वन पर भी रख दिया, अब वस्तु को एफ वन और प्रकाशिक केंद्र के बीच में रखेंगे। तो लिखेंगे छठवां कंडीशन में, जब वस्तु एफ वन व ओ के बीच हो, जब वस्तु एफ वन और ओ के बीच हो, तो देखिए जब वस्तु प्रथम मुख्य फोकस ओ मतलब प्रकाशिक केंद्र के बीच में रहेगा तब क्या होगा, तो एक उत्तल लेंस पुनः बनाते हैं। यह हो गया आपका एक उत्तल लेंस, और बीच में आपका यह जो होता है लाइन जानते हैं कि द्वारक होता है, और यहाँ पे जो जाता है वो प्रिंसिपल एक्सिस होता है, और यहाँ एफ वन होता है, और यहाँ जानते हैं कि टू एफ वन होता है, और यहाँ पर जानते हैं आप लोग कि एफ टू होता है, और यहाँ जानते हैं आप लोग कि टू एफ टू होता है। यहाँ पर होता है आपका टू एफ टू और वस्तु, और यहाँ पर जानते हैं प्रकाशिक केंद्र होता है। तो इसके एफ वन और ओ के बीच में रखना मतलब कि यहाँ रख दिए, ये हो गया आपका वस्तु। तो इस वस्तु का नाम क्या होगा, ए बी। तो एक प्रकाश के समांतर भेज दिए, तो ये जब समांतर भेजेंगे तो यह कहाँ पे जाएगा, द्वितीय मुख्य फोकस पे चला जाएगा यहाँ से, ठीक। और एक प्रकाशिक केंद्र से भेज देंगे, एक प्रकाशिक केंद्र से भेज देंगे तो ये प्रकाशिक केंद्र से ऐसे चला गया। तो देखिए फैलाव बढ़ता जा रहा है, थोड़ा सा यह तिरछा हो गया आप लोग का, हल्का सा ऐसे लेके जाएंगे। देखिए यहाँ पर फैलाव आप लोग का बढ़ता जा रहा है। जब फैलाव बढ़ता जा रहा है तो इसका मतलब एक दूसरे को आगे जाने का प्रतिच्छेद करने का कोई चांस नहीं कि यह काटेगा, क्योंकि इन लोगों के बीच की दूरियां जो हैं, इन दोनों अपवर्तित किरणों के बीच की दूरियां बढ़ती जा रही हैं। इसका मतलब कि इसको आगे जाने के बाद काटने का बहुत कम चांस है, तो इसलिए इसको क्या करेंगे, पीछे की ओर अनुमान लगाएंगे या पीछे की ओर आभास करेंगे। तो जब पीछे की ओर आभास करेंगे तो दोनों किरणों को पीछे की ओर लेके आइए, इसको यहाँ लेके आ गए और इसको यहाँ लेके आ गए, तो दोनों एक दूसरे को यहाँ प्रतिच्छेद कर रहे हैं। दोनों एक दूसरे को जहाँ प्रतिच्छेद करते हैं वहाँ से क्या करते हैं, मुख्य अक्ष पर लंब डालते हैं। यही आपका क्या है, मुख्य अक्ष है। तो प्रतिबिंब यही बन गया। तो प्रतिबिंब का नाम लिखेंगे ए डैश बी डैश। इस बार उल्टा नाम नहीं रखे हैं, क्यों? क्योंकि देखिए वस्तु भी ऊपर है, ए भी इस मुख्य अक्ष के ऊपर वस्तु भी है, यह वस्तु भी ऊपर ही है, और यह जो प्रतिबिंब बना है यह भी क्या बना है, इसके ऊपर ही बना है। तो इसका मतलब कि आप लोग का यह सीधा प्रतिबिंब बन गया, और सीधा बन गया तो इसका मतलब कि सीधा नाम भी लिखना होगा, इसलिए ए डैश बी डैश लिख दिया था। अब यहाँ पर हम इस प्रतिबिंब, यहाँ पर जो लास्ट वाला प्रतिबिंब बना आपका इस साइड में बन गया है।
तो इस प्रतिबिंब के बारे में लिखेंगे। तो सबसे पहले आकार लिखते हैं। तो आकार देखिए इस वस्तु से क्या है, यह बड़ा बना यह प्रतिबिंब, तो लिखेंगे वस्तु से, वस्तु से बड़ा बना है, वस्तु से बड़ा हो गया। उसके बाद क्या लिखते हैं, स्थिति। तो इस बार स्थिति किस साइड में है, तो लेंस के बाईं ओर है, तो लिख देंगे लेंस के सामने या लेंस के बाईं ओर, या सीधे लिख सकते हैं वस्तु की ही ओर, क्योंकि वस्तु भी इसी ओर है और प्रतिबिंब भी इसी ओर है। तो सीधे वस्तु की ओर लिख दो या लेंस की बाईं ओर लिख दीजिए, वस्तु की ओर। यही छठवां कंडीशन होता है जहाँ आपकी प्रतिबिंब और वस्तु दोनों एक ही साइड में होता है। अब उसके बाद क्या लिखते हैं, प्रकृति। तो प्रकृति कैसा है, तो पहले ही बोल दिया गया था कि यदि उस साइड में बनेगा तो वास्तविक उल्टा और लेंस के बाईं ओर बनेगा तो क्या हो जाएगा, आभासी सीधा। तो आभासी सीधा बन गया प्रतिबिंब। तो यही छह कंडीशन था आप लोग के उत्तल लेंस में। छह कंडीशन को अच्छी तरह से क्लियर कर दिया गया है। थोड़ा सा देखते हैं कि यह फिगर में आप लोग के कैमरे में आ रहा है कि नहीं, तो अच्छी तरह से आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो आप लोग का यह छह टॉपिक अच्छी तरह से क्लियर हो गया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं। थोड़ा सा यह ध्यान दीजिएगा कि आपका यह पहला कंडीशन, दूसरा कंडीशन, तीसरा कंडीशन, चौथा कंडीशन और पांचवा कंडीशन प्रतिबिंब की जो प्रकृति होती है वास्तविक उल्टा होती है। बस आपका लास्ट कंडीशन ही प्रतिबिंब जो बनता है लास्ट कंडीशन में वो आपका आभासी और सीधा होता है। तो इसका आने का पूरा का पूरा चांस होता है, क्योंकि यह लास्ट कंडीशन ही सभी कंडीशन से थोड़ा सा अलग है। अब इसके बाद जो रह गया अवतल लेंस द्वारा प्रतिबिंब का बनना, तो उसमें केवल दो कंडीशन होता है, उन दोनों कंडीशन को कल क्लियर कर देंगे और थोड़ा सा जो उसमें मतलब अगले टर्न में क्लियर कर दिया जाएगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Good bye students, thanks watching for videos.